कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, शुभ मुहूर्त कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, कौन सा तिथि है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, सारी बात आपको बताएंगे। आज के महामंत्र के भी बारे में बताएंगे कि आज के महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। बारह राशियों के भी बारे में बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, कौन भूमि भवन खरीदेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन पत्रकारिता के क्षेत्र में जाएगा, कौन शोध कार्य करेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, किसको सेना में जाना है, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, सारी बात आपको विस्तार से बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानियां क्या बरतने, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब हम बात करेंगे आज के पंचांग की। आज है उनतीस सितंबर 2024, दिन है रविवार, तिथि है द्वादशी, नक्षत्र है मघा। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के सत्रह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के पाँच मिनट पर। तैतिल करण है, चंद्रमा रहेगा सिंह राशि में। शुभ मुहूर्त है सुबह ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के चौंतीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है शाम को चार बज के छत्तीस मिनट से लेकर छह बज के पाँच मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करना है, यात्रा करने से परहेज करें। राहु काल में कोई भी नया कार्य न करें, बच्चे। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभप्रद रहेगा, इसलिए शुभ मुहूर्त में कोई भी कार्य करते तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम हिरिंग हिरिंग सूर्याय नमः। यह जो महामंत्र है दिवापति सूर्यदेव का है। यदि आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह अच्छा है तो आपका आपका जीवन शानदार होता है, यशस्वी प्रतिष्ठित होंगे और हेल्थ वेल्थ को लेकर के आपका जीवन अच्छा होगा, करियर अच्छा होगा। और ऐसे लोग राजनीति में जाते हैं, नेतृत्व करने की क्षमता होती है, प्रशासनिक क्षमता इनके अंदर होती है। सूर्य ग्रह को ठीक करने के लिए आप इस मंत्र का जप करें और सूर्यदेव को अर्घ दें तो देखेंगे कि आपका सूर्य काफ़ी अच्छा होगा। अब।